हिमाचल परदेश कॉंगरेश सोशल मीडिया विभाग ने आगामी विधान सभा चुनावों के लिए आज से ही कमर कसना शुरू कर दिया है हिमाचल परदेश कॉंगरेश सोशल मीडिया विभाग ने आगामी विधान सभा चुनावों को लेकर कमर कसली है और इसी के चलते हमीडपूर में परदेश के 42 विधान सभा चुनावों के समनवेकों की विशेश ट्रेनिंग दी गई जिसमें बता और मुखहती थी कॉंगरेश सोशल मीडिया के चेर्मेन अभिशीक राना ने शिर्कत की और सभी सदर्शें को अगामी दिनों के लिए टिप्स भी दिये कॉंगरेश पार्टी की नाकाम्याबी है उसको हमने जनता तक कैसे पहुंचाना है उस संधर्म में हमने ये कैम्प रखा है और जितने भी अभी आज यहां पर लगबग 42 कॉंचियोंसियों के जो कॉडिनेटर्स या को कॉडिनेटर्स यहां पर पहुंचे हैं उनको ट्रेनिंग दे कर और ये सारी चीजें जो है वो बूच सतर तक प्रॉपर पहुंच सके और्गनाईज हो सके उस अंदर में कैम्प रखा है और आने वले समय में निश्चित रूप में जो हमारा ये विभाग है शोशल मीडिया का वो एक बहुत ही इंपोर्टेंटर रोल जो है वो प्ले करेगा अभी शेकराना ने कहा कि 2022 के लिए कांगरेस ने कमर कसली है और परदेश सरकार की नाकामियों को लेकर वे लोगों तक पहुँचने के लिए शोशल मीडिया एहन भूमिकान निभाएगा इसी के चलते ट्रेनिंग आयो जित करवाई गई है ताकि शोशल मीडिया का हर सदर स सरकार की नाकामियों को उजागर करने में अपनी भागेधारी शुनिश्चित कर सके सरकार की नाकामियों को लोगों तक पहुँचाना है और इस से भरात अमी सरकार की कारेश एली वो बिलगकल जेरो है और माइनस में जाते जा रही है और आने वाले समय में एक बहुत important role जो है वो social media प्रदेश के अंदर play कर रहा है उस चीज़ को हमने कैसे channelize करना है लोगों तक पहुंचाना है ये बहुत जरूरी है